वो उन्हों को मिला था पंदरह साल और क्या काम किये थे कोई काम किये थे क्या पती पत्नी राज किये लोकसभा के चुनाओ प्रचार में आधर्ण ये प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी यहां पधारे हैं मैं सबसे पहले उनका अभिननदन करता हूं और उनका करता हूं और ये बड़ी खुसी की बात है कि वे यहां पधारे हैं और मुझे को पूरी उमीद है कि आप सब जानते हैं कि जरूर विवेक ठाकुर जी भारी मतों से जीतेंगे आज आधर्निये प्रधान मंत्री हम सबसे अन्रोथ करना यही चाहते हैं और हम लोग भी इसी के प्रचार प्रसार में आपनों के बीच में आएं सब जीतिएगा अब आप जानते हैं कि बिहार के विकास में केंद्र सरकार के द्वारा आधर्निये प्रधान मंत्री जी के द चलता है अनेक कारेक्रम वो चला रहे हैं और उसके चलते आदर्णिये प्रधान मंत्री जी को मैं इसके लिए हिर्दय से धन्यवाद देता हूँ अब जान लीजे कि बिहार में भी बहुत तेजी से काफी विकास हो रहा और याद करिए कि जब हम लोग 2005 में आये थे और 2006 से जो सारा काम शुरू हुआ वो तो नवंबर में हम लोग आये थे लास्ट में 2005 का तो एक ही महीना आद दो तीन दिन थे और पूरा का पूरा 2006 से जो काम हुआ खाली याद रखिएगा और देख लिजे कि ज़रा कम उमर के लोग हैं वो पुरानी बातों को भूल गएं हम सब को चाहेंगे कि अपने बाल बच्चों को भी याद करा दीजे कि पहले क्या हाल था पांच के पहले आज कर लोग परचार करने आता है और दावा पेस करता है तो आप ज़रा याद करिए कि 2005 के पहले पूरे बिहार में क्या हाल था आप साम में घर से नहीं निकलते थे अब नई पिढ़ी का लोग है खुब घुमता है उसको तो याद नहीं है कि आज जान लेजिए कि पांच से हम लोग जब सत्ता में आए और काम करने लगे और च्छों के बाद पूरे बिहार में इतना काम किया कि आज साब लोग साम में टाल रहा है और पहले कोई घर से नहीं निकलता था आने जाने का कहीं कोई रास्ता नहीं था आज सब जगा रास्ता बन गया तो इसको भूलियेगा मत हम लोग 18 में साल में हैं ऐसा मत बूजियेगा कििसके पहले उन्यों को मिला था 15 साल अग्या काम किये थी क्या क्या पति पतनी राज किये और कोई काम हुआ था कोई काम नहीं हुआ था अगर आप ये वीडियो यूट्व पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें